Hello guys, my name is Harshit और टॉपिक पे जंप करने से पहले आपने देख लिया होगा काफ़ी कुछ चैनल में चेंज हो चुका है, हमारा लोगो चेंज हो चुका है, यूट्यूब की चैनल आर्ट चेंज हो चुकी है, नीचे बॉटम पे आपको लोगो दिख रहा होगा हमारे चैनल का, चैनल का नाम तक चेंज हो चुका है। अब हमारे चैनल का नाम हो चुका है the cyber expert. आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको सबसे अच्छी चीज़ चेंजेस में क्या लगी है और अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दें। तो चलिए चलते हैं सीधा टॉपिक पर। सो, इस वीडियो में हम बात करेंगे wireless Adapter के बारे में। सो, हम आगे अपने कोर्स में पढ़ेंगे वायरलेस hacking. सो, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट एक हमारा टॉपिक था WiFi-Adapter, जो आपको लेना पड़ेगा अगर आपको वायरलेस hacking पे प्रैक्टिस करनी है, इसको लेना पड़ेगा ये। इसके बिना हम मॉनिटर मोड अनेबल नहीं कर सकते, हम पैकेट इंजेक्शन नहीं कर सकते, एसेस पॉइंट नहीं बना सकते एक और। सो, ये सब मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में, ये सब क्या होता है, आपको एक बेसिक कॉन्सेप्चुअल गाइड मिल जाएगी इस वीडियो में, आपका सब कुछ क्लियर हो जाएगा। जितने डाउट है WiFi-Adapter को लेके और इन तीनों मोड्स को लेके मैं एग्जांपल से बहुत अच्छे से समझाऊंगा आपको, ताकि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएं। इस वीडियो में मैं प्रैक्टिकल नहीं करूंगा और इसके बाद एक वीडियो और थ्योरी आएगी, उसके बाद से हम प्रैक्टिकल शिफ्ट कर रहे हैं अपने कोर्स में। हम लिनक्स पे शिफ्ट करेंगे, उसके बेसिक कमांड से लेके एडवांस पे जाएंगे, hacking पे जाएंगे। सो देखते हैं, आगे चलते हैं। अब सबसे पहले मोड पे आए अगर हम, तो बात करते हैं मॉनिटर मोड। मॉनिटर मोड बहुत ही ज़रूरी होता है WiFi-Adapter में, लेकिन जो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे लैपटॉप्स में लगा आता है उसके अंदर मॉनिटर मोड नहीं होता। ठीक है, हम एक wifi से कनेक्ट कर सकते हैं, डिस्कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मॉनिटर मोड पे उसे स्विच नहीं कर सकते, इसीलिए हमें एक्सटर्नल WiFi-Adapter खरीदना पड़ता है। तो एक एग्जाम्पल से समझते हैं, अगर हम समझें तो आप एयरपोर्ट पे आपने पिक्चरों में देखा होगा या कहीं पे सुना होगा या देखा होगा खुद से, एयरपोर्ट पे जाते हैं तो एक लाइन में आप बैग रख देते हैं जहाँ पे उनकी स्कैनिंग हो रही होती है, जिससे वो देख सके कि बैग के अंदर कोई ऐसा इनलीगल सामान तो नहीं है। ठीक है, तो सेम मॉनिटर मोड होता है। मॉनिटर मोड में क्या होता है, हम एक ऐसा पॉइंट बना देते हैं जहां से जितनी भी हमारे नेटवर्क के अंदर इनकमिंग और आउटगोइंग होगी वो इस पॉइंट से होके जाएगा। ठीक है, हम गूगल पे रिक्वेस्ट करेंगे तो पहले इस पॉइंट से होके जाएगी, फिर गूगल पे जाएगी। तो हम सब कुछ डाटा जितना नेटवर्क के अंदर है वो सब हम देख सकते हैं, वो क्या लॉगिन क्रीडेंशियल्स डाल रहा है वो सब हम देख सकते हैं। तो मॉनिटर मोड का बहुत फायदा होता है, सिर्फ ethical hacking में नहीं, सिक्योरिटी पर्पस से बहुत ज़्यादा फायदा होता है इसका। हम अपने एम्प्लॉयज़ पे नज़र रख सकते हैं कि वो क्या कर रहे हैं और किसी में वायरस तो नहीं है जो सारा डाटा किसी और नेटवर्क पे पहुंचा रहा है। तो इस सब पे नज़र रखने के लिए भी मॉनिटर मोड बहुत सारी कंपनियां अपने में लगा के रखती हैं। सो, उसके बाद अगला अगर मैं देखूँ तो पैकेट इंजेक्शन। तो हम जब WiFi-Adapter खरीदते हैं तो उसमें पैकेट इंजेक्शन की जो एबिलिटी है वो होनी चाहिए, यानी कि वो पैकेट इंजेक्शन कर पाए। तो पैकेट इंजेक्शन होता क्या है, बेसिकली मैं एक नेटवर्क का पार्ट नहीं हूँ, मैं आउटसाइड ऑफ द नेटवर्क हूँ, मेरे घर के बगल में एक नेटवर्क चल रहा है, तो मैं उस पर पैकेट भेजना चाहता हूँ। ठीक है, एक पैकेट भेजूंगा कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप सोचो एक नेटवर्क है, उस नेटवर्क पे चार लोगों को कनेक्ट होना है, लेकिन मैं उस पर इतना ज़्यादा डाटा भेज दूं कि वो चार लोग ही ना कनेक्ट हो पाए। तो बेसिकली पैकेट इंजेक्शन से हम क्या करते हैं कि हम इतने ज़्यादा पैकेट भेज देते हैं कि वो जो चार लोग हैं वो ही नहीं कनेक्ट हो पाते, वो ही डिस्कनेक्ट बार बार हो पाते हैं। तो इसका फ़ायदा क्या रहता है ethical hacking में? सो ethical hacking में इसका फ़ायदा ये रहता है, हम उन्हें डिस्कनेक्ट कर रहे हैं, सो बार बार वापस कनेक्ट होने की कोशिश करेंगे। जब वो कनेक्ट होने की कोशिश करेंगे वो पासवर्ड डालेंगे और वो पासवर्ड हम कैप्चर कर लेंगे अपने पास, ठीक है। सो जितना ईजिली मैंने आपको समझाया ये इतना ईजी नहीं होता। वो पासवर्ड जो हमारे पास आया है वो एनक्रिप्टेड फॉर्म में होता है, हमें उसे डिक्रिप्ट करना पड़ता है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि wifi hacking नहीं हो सकती, बहुत बार wifi hacking होती है, बहुत बार पासवर्ड क्रैक्स होते हैं। तो wifi hacking हम सीखेंगे, प्रैक्टिकल गाइड जब मैं लाऊंगा प्रैक्टिकल तो सब आपको समझ आ जाएगा। अगला अगर देखें तो एसेस पॉइंट। एसेस पॉइंट क्या होता है, आपने बहुत बार सुना होगा ना हमशक्ल। तो यहाँ पे जैसे मैंने फोटो लगाई है, अगर आपने हैरी पॉटर देखी होगी तो ये हैरी पॉटर के दो कैरेक्टर्स हैं, जॉर्ज वीजली और फ्रेड वीजली। सो बेसिकली क्या होता है, हम एक हमशक्ल नेटवर्क बनाते हैं, यानी कि मेरे घर के पड़ोस में एक नेटवर्क चल रहा है, मैं सेम उसका एक हमशक्ल बना दूं उसी नाम से, उसी मैक एड्रेस से, तो क्या होगा, मैं वहां के लोगों को डिस्कनेक्ट करूंगा। वो जब वापस कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो उनको मेरे कनेक्शन से कनेक्ट होना पड़ेगा। जब वो कनेक्ट हो जाएंगे उनको लगेगा वो बिल्कुल ऑथराइज नेटवर्क से कनेक्ट है, लेकिन वो अब मेरे एक नेटवर्क से कनेक्ट है, तो मैं उन्हें कंट्रोल कर सकता हूं। मैं चाह सकता हूं कि वो इस पेज पे जाएं तो वो उनको इस फिशिंग पेज पे भेज सकता हूं, उनके लॉगिन क्रेडेंशियल्स चुरा सकता हूं, उनका डाटा रीड कर सकता हूं, वो कौन से पेज पे जा रहे हैं ये सब पढ़ सकता हूं। सो ये सब हो सकता है। इसीलिए हम कहते हैं कि पब्लिक नेटवर्क पे जब आप भी कनेक्ट हो तो एक बार सोच के कनेक्ट हो, आपको अवेयरनेस होनी चाहिए इस बारे में। सो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा काफी कुछ। Please like the video, subscribe the channel. Thank you and good bye.